सुश्मा जी स्वागत है आपका नमशकार में जी नमशकार आप कहां से बात कर रही है मैं मैं हरया नहीं बाला से बात कर था जी मैं आपका सवाल सुष्मा जी स्वागत थे हमारे प्रोगा में आपको बेटी के बारे में सर आपने वो देर ही हूं मैंसे तो हलका सा मतलब फरस लगा है सर मैंने फोन इसले किया है भी आपो उसके लिए दुआ करो आपकी दुआ बहुत लगती है बहुत बहुत धन्यवाद और फाइदा भी शुरू हो गया सुष्मा जी दो दिन में आपको फाइदा भी शुरू हो गया भगवान की आप पर बहुत महरवानी है और जिन पर भगवान की महरवानी होती है वो लोग इसलायक होते हैं कि उन से दुआ के लिए कहा जाए तो मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि मेरे लिए भगवान से प्रातना करें कि मैं आपकी सेवा और ज्यादा कर सकूँ बरहल आपने मुझे कहा है तो देखिए मेरे प्रोगाम में या मुझे में और दूसरे लोगों में यही फर्क है कि आप मुझे दूआ के लिए कहें या न कहें मैं आप लोगों के लिए अपने यानि मश्वरी के साथ दुआ भी खामशी से करता हूँ और रोज करता हूँ कि ए भगवान मेरे साथ जो वीवर्ट चुड़े हुए है अगर तुझे मेरी लाज रखनी है तो मेरे बताय हुए मश्वरे में उनको फाइदा लिखते हैं उनको हुकम दे दे उन दवाओं को उन मश्वरों को कि उन मरीजों को फाइदा दे दे शायद इसी का असर हो और मैं विशेज दुआ भी करूँगा कि आपके बच्चे को फाइदा हो जाए दिल्ली से हैं लाजवन्ती जी स्वागत है आपका हालो लाजवन्ती जी आपको मेरी अवाज मिल पा रही है आपका तो नाम लाजवन्ती जी दवाओं वाला नाम है पहले भी शायद बात हुई है आपसे कोई प्रोगाम ऐसा नहीं कि मैं आपका नाम न लेता हूँ स्वागत आपका मैं उस अचारी की मेरे दीन सवाव है आपसे एक तो जो गौन मौरिंगा है तो ये सफेद वाला जो आप देते हैं हमने तो पेड से निकाला है वो तो फोड़ा ब्राउन कलर का होता है और जो काला गों तो ये पूंच पेड़गा होता है और एक मेरे दामाद के दोस्त है उनकी उमर होगी कोई 55-56 साल और उनके पैर में गैंगरीन हो गया है उनके पैर का काटने की नहों बताईगी तो उनके लिए को इलाज हो तो बताईए आप इसनी जो देखिए जो गॉन मौरिंगा है ये जब फटिलाइजर में पैदा होता है तो ऐसा होता है जैसा आपको मिलता है पेड़ से और वो प्रोसेस नहीं हुआ होता तो उसको लोग इस्तेमाल करते हैं ये जो गॉन मौरिंगा है इसको जब हम तीन साल तक किसी खेट में फटिलाइजर नहीं डालते और गोबर की खाद और और्गैनिक खाद जो डालते जिसे और्गैनिक कहते है तो वो ऐसा होता है जैसा मैं बताता हूँ और जो आप बता रही है वो फटिलाइजर वाला है जो प्रोसेस भी नहीं हुआ होता हम जो देते हैं वो एक प्रोसेस वाला होता है और उसी को असली माना जाता है असली इसको भी माना जाता है लेकिन नहीं हुआ था उन जमाने में इसकी लकड़ी से मासरी बनती थी ये बिल्कु आल होता है काली बासरी होती थी रब मेटल और चल पड़े हैं लेकिन अभी भी किसी किसी के बास वह मासरी म होजूड रहती एक बिलकुल काले दाओं के साथ आप ऐलसी को हलक सा भून ले और एक चम्मच ऐलसी खिलाएं मरीज को और एक चुटकी नमक जैतून एक चुटकी कहाने का सोड़ दो गिलास पानी में मिलाकर एक चम्मच ऐलसी दें एक टाइम दिन में या दो टाइम लगा तार दें, कुछ फाइदा हो तो हमसे आप बात करते रहें, पर ना आप डाक्टरों की बात मान सकते हैं. जम्मू से हैं अनीता कुछा जी स्वागत है आपका. अलो मैंने अश्कार. जी नमस्कार सर. मैंड़ मैं हम हकीम सुलिमान जी का प्रोड़ांग देखते हैं, हम नमबर की जिर्कों मैं मला रहा था मिलनी रहा था. आप के सामने हाजिर हूं, बताए ये क्या सवाल है? ये सर्व हमने मागवाना था नमक जैतून, जैतून का सिर्का, गोन मरिंगा, गोन सिया. आप हेल्प्लाइन नमबर पर बात करें, दूसरा जो नमबर आ रहा है उस पर, किसी रोक के बारे में अगर आपको कोई सवाल करना है, तो हम आपके सामने हाजिर हैं, कोई भी सवाल कर सकते हैं, ओर्डर के लिए हेल्प्लाइन नमबर लीजे, उन पर बात करें, आपकी मद कि जाएगी जी अगले कॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका है हलो और यह अलेकुं समी आपका नाम क्या है जी मेरा नाम अब जो जी आपका सवाल जी इसमेरा सवाल पहुत तसली की साथ मुझे बहुत इन मिनाम की साथ सुनियों, मुझे बहुत परेसामी हो रही हुम, बताएए मुझे काटना मुझे दिसकत्या हो रही के मेरो गैस बनों महत ज्यादो और मैंनों अंडर्स गनाम अंडर्स कोशी भी करा लिए आडर्स ओन दिने रही हो लिए आडर्स ओन मुझे बचे लिया वो और कोई बाद में आपकी तो जी अब गैस जो बनो ना वो ना बाहर और ना तलेगो बस अब तशलियों महीं कर रहो गैस वो अच्छा बोब नहीं लगती बिल्कुल भी अर क्या ना उईद मेरे टेट मौन और बस नूआ कुछ लूए अपकूछो और कोई तो सवाल नहीं जी और सवाल बस यख तरु आप कहारे ने काठीो मत हम लोग नहीं काठ तक ते फोन ये काठने वालार्द दूसरे डिपार्टमेंट है हमारे पास तो आ गया तो हमें होता है कि अच्छे से बात करें नहीं तो हमें निकालने प्रोग्राम से तो काटने वाला कोई और है अच्छा देखिए ये बहुत अच्छा किया अफ्रोज आपने के अल्टा साउंड करा लिया ताके हमें भी इत् प्रिसूजन ऐसे रोग होने से हम इस तरह की बीमारियों में ग्रस्त हो जाते हैं एक बड़ा अच्छा नस्खा है आप तो ग्रहनी हैं और च्छे चीज़ें आपके किचन में मौझूद हैं और च्छे चीज़ें कौन सी लिख लो जी अगर पैन में लेके बैठे हो तो लि अजवाइन धनिया में थी च्छे चीज़ें आपके किचन में याद रखो सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में थी च्छे चीज़ें दो बार मैंने बोल दी और एक बार बोल देता हूँ आपकी भाशा से मुझे लग रहा है कि आप पताने लिख पाओगे या नहीं सौ सौ गिराम खरीद कर पाओडर बना लो और जी पाओडर बना के एक डबे में करके रखो एक आता है नमक जैतून नमक जैतून याद रखो जी के एक नमक विशेश है जो स्वाद में नमकीन ही नहीं होता ये अलग से सौ गिराम खरीद लो एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में डालो दो गिलास पानी में एक बनी मिक्स हो जाता है असानी से नमकीन भी नहीं होता है अलका सा कड़वा या खारा सा होता है ये जो छे चीजों का पाउडर बनाया है ये एक चमच खालो और ये दो गिलास पानी पी लो दिन में एक दफ़ा या दो दफ़ा बस काफी है अब ये रोजाना एक बार जरूर लो जाज जादा दो बार आपको फाइदा होना मुम्किन है बिलकुल हकीम साब सवाल यहाँ पे मैं जरूर करना चाहूंगी इन्होंने कहा कि इनको गैस पास नहीं होती है जिन लोगों को इस तरीकी की प्राबलम होती है तो क्या ये भी एक संकेत है कि आपको कोई बहुत बड़ा रोग होने वाला है अगर हमारी गैस पास नहीं होती है अगरे कि एक सिस्टम करते हैं जो भी काम नहीं होता उसमें कोई भी खत्रा हो सकता है ये गैस इतनी पावर होती है कि ये कहीं भी परिशान कर सकती है इसको लेने सबसे पहले तो आपको कैसी पास होने लगती है आदा एक गंटे में आपको अच्छे से गैस पास होगी जो लेटीन है वो आगे सरकना शुरू हो जाती है और वरम हो तो वो दूर होने लगता है कहीं भी सैलिंग हो जाती है ना वरम और लीवर को मजबूर करते हैं ये के ठीक से काम कर और मेदे को हजम का हुकम देते है ये निसका और आतों में बल देते हैं कि वो जल्दी से गैस प करता है, लीवर को भी खायर लगता है, इसकिन का भी खायर लगता है, सहत का भी खायर लगता है, आप इसे इस्तेमाल करें, आप इसे फाइदा उठा सकते हैं, बीना वर्मा जी जुड़ गई है हमारे साथ, स्वागत है आपका, नमस्कार, जी नमस्कार, मैं मेरे दो सवाल मे मैं मैंने गोंस दिया लिया था और उसको एक महना हो गया लगवाद खाते हुए तो मैं वो अल्टी के तब में ले रही हूँ मेरे पार सुबे बहुत टाइट हो जाते हैं, कलना मुस्खिल हो जाता है पर मुर्थे नहीं है और दूसरा तो मैंने मेरे लड़की के ठाराइड है और उसके बाड़ी में स्ट्रेच मार्च पड़ रहे है स्ट्रेच मार्च तो उसका कोई लग है ठीक है मैं अच्छा ये बताईए ये जो पैर टाइट हो जाते हैं पहले भी होते थे ये अभी हो रहे हैं आपके और अब है command पर क्या मैम आप बात कीजे बीना जी मैम ये बताईए कि आपके पैर पहले भी टाइट रहते थे ते या अभी होए है नहीं अफ्टू भू ये मेरे चार ऊस्टेटी एक हो रहा है तो मेरे पार ये टाइट हो जाते हैं अगर चलते रहते हैं तो चलते रहते हैं ठीचे अगर ख़रे अगर चाइट हो जाते हैं तो इसमें दर्ध बहुत होती है अगर फिचर में पांग छे रोटी आप मैंने सेक लिखड़ी उसके तो ये पार टाइट हो जाते हैं जोसे दर्द की दवा आप खाते थे वो छोड़ दी आपने अभी खाते हैं। ने खाते हैं सर, अभी सार हैं। कितनी बार खाते हैं, पहले की तरह या कम हो गई कुछ? नहीं, दोनों पैन खाते हैं, वो अल्टी के साद एक ग्राम। नहीं, दर्द की दवा, इंग्लिश दवा जो खाते थे? दर्द की दवा नहीं लेते, कोई ठीक है। अच्छी की फाइदा तो है, अगर दर्द की दवा इंग्लिश छूट गई है, तो फाइदा तो है, इसमें 3-4 महीने भी लग सकते हैं। और ये खिचाओ आता है, तो ये दवा से ही आता है, ये अच्छा काम करना शुरू कर दिया है। माना कि एक महीने हो गया, लेकिन अभी दो महीने की दवा और है आपके पास। वजन न उठाए, मेहनत न करें, वैस्टण टॉालेट कुर्सी वाला शुचा ले इस्तिमाल करें और आप ये इस्तिमाल करते हुए आप लगातार भग़वान से मदद मांगें। वजन बिल्कुल ना उठाए, जाड़ू पोचा भी ना करें, वेस्सेंट टॉालेट, कुर्सी वाला शोचाले इस्तमाल करें, अजि बहुत गुन जाईश है आपके अच्छा होने में, और वजन जादा है तो उसको भी कम करनें, जिनको वो निशानात आगे हैं, उनके लिए आप अलसी और इसको हलका सा भून कर, अलसी को, एक चमच अलसी और एक चुटकी नमक जैतून के पानी के साथ रोजाना एक बार लिया करें, उनको फाइदा होना मुम्किन है, थाराइड, अगर थाराइड भी है तो एक चमच धनिया, आद़ चमच अलसी और एक चुटकी नमक जैतून, लगातार दिन में दो बार, सुबह नहार मूँ और रात को सोते वक्त दें, तो उनके भी दोनों रोगों में फाइदा होना मुम्किन है, लेकिन जल्दी बद करना साथ-ाथ महीने भी लग सकते हैं.